एक बार की बात है, एक गर्म और धूप वाले शहर में लिली नाम की एक प्यारी स्कूल लड़की रहती थी. लिली की एक प्यारी और देखभाल करने वाली मा थी जो हमेशा उसके लिए अद्भुत अनुभव कराती थी. एक गर्मी के दिन, लिली की मा ने उसे रिफ्रेश कराने के लिए तैराकी के लिए स्थानिय स्विमिंग पूल में ले जाने का फैसला किया. जैसे ही लिली और उसकी मा पूल में पहुँची, वातावर्ण में उत्सा भर गया. चम्चमाता नीला पानी उनकी ओर इशारा कर रहा था, उन्हें इसमें गोटा लगाने और अच्छा समय बिताने के लिए आमंत्रित कर रहा था. लिली को पानी बहुत पसंद था, लेकिन उसने कभी तैरना नहीं सीखा था. यहां ऐसा कुछ नहीं था जिसमें उसने बहुत रुची दिखाई थी, और इसलिए यहां उसके लिए कभी प्राथमिक्ता नहीं बनी. जैसे ही लिली और उसकी मा पूल के उतले छोर में उत्रे, खुशी और स्वतंत्रता की भावना ने उन्हें घेर लिया. वे हसे और खेले, अपनी त्वचा पर पानी की थंड़क का आनंद लिया. उन्हें क्या पता था कि यहां दिन घटनाओं का एक अप्रत्याशित मोड लेकर आएगा. एक दिन लिली का छोटा भाई, जिग्यासा से भरकर, पानी की गहराई को समझे बिनाही तालाब में आगे बढ़ गया. अचानक उसने खुद को एक संकट में पाया, संघर्ष किया और मदद के लिए पुकारा. टेराकी कौशल की कमी के कारण लिली केवल भैभीत होकर देख सकती थी क्योंकि उसका भाई सहायता के लिए चिल्ला रहा था. शुक्र है, पास के एक व्यक्ती ने लिली के भाई की परेशानी को देखा और तेजी से कारवाई में जुड गया. यहाँ व्यक्ती एक कुशल तेराक था. संगर शरत लड़के को बचाने के लिए गहरे पानी में गोता लगाते हुए घटनास्थल की ओर गौडा. विशे शग्यता और ताकत के साथ उन्होंने लिली के भाई को सुरक्षित खीच लिया. यहाँ सुनश्चित करते हुए कि उसे कोई नुकसान नहीं हुआ है. लिली की मा को हाला की इस बात से राहत थी कि उनका बेटा सुरक्षित है, लेकिन निराशा महसूस करने के अलावा कुछ नहीं कर सकी. वहाँ लिली की और मुड़ी, उसकी आखे चंता से भर गई और बोली, लिली, मेरी बेटी यहाँ घटना तैरना सीखने के महत्व की याद दिलाती है. यहाँ सिर्फ एक मजेदार गतिविधी नहीं है, यहाँ एक महत्व पून कौशल है. अगर तुम्हें तैरना आता तो तुम अपने भाई की जरूरत के समय मदद कर सकती थी. लिली को लगा कि उसके दिल में एक भारी बोज बैठ गया है. उसने पहले कभी तैराकी के महत्व पर विचार नहीं किया था, लेकिन अब स्थिती की गंभीरता उसके सामने स्पष्ट हो गई. उसे एहसास हुआ कि तैरना सीखना केवल मौजमस्ती करने या पानी में शांत रहने के बारे में नहीं है, बल्कि यह दूसरों की मदद करने और संभावित रूप से जीवन बचाने में सक्षम होने के बारे में है. उस दिन के बाद से लिली ने खुद से एक वादा किया. वह तैरा की सीखती थी और आत्मविश्वास के साथ पानी को गले लगाती थी. वह समझ गई की तैरना सीख कर, वह न केवल एक मूल्यवान कोशल हासल करेगी बल्कि अपने आसपास के लोगों की सुरक्षा और भलाई में भी योगदान देगी. अपनी आखों में दृट संकल्प के साथ लिली ने तैरा की कक्षाओं में दाखिला लिया और तैरा की कला में महारत हासल करने के लिए कड़ी मेहंत की. समय के साथ लिली का डड़ ताकत में बदल गया और उसकी कौशल की कमी दूसरों की मदद करने की एक नई क्षमता में बदल गई लिली की कहानी पूरे शहर में फैल गई जिससे अन्य बच्चों और परिवारों को जीवन रक्षक कौशल के रूप में तैराकी के महत्व को पहचानने की प्रेर्णा मिली लिली तैराकी शिक्षा की समर्थक बन गई और सभी को सीखने और पानी को जिम्मेदारी से अपनाने के लिए प्रुच्साहित किया अगर आपको मेरी कहानी पसंद आई हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेर करना मत भूलना